हेलो साथियों, मैं राजकुमार आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVRstudy में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय पूरे देश में लॉकडाउन चल रहा है। आप देख रहे हो भूतों जैसी स्थिति हो गई है, बाल दाढ़ी मोछा जो भी है, हर कोई ऐसा चल रहा है। तो ऐसी स्थिति में क्लासें ना रुकें, इसके लिए हमने पूरी भरपूर कोशिश किया और आपकी यहाँ क्लासें जो हैं ऑनलाइन चल रही हैं। चलिए आज हम देखते हैं बेसिक मैथ में कक्षा छः की जो मैथ चल रही थी उसमें आगे बढ़ते हैं। क्लास को पूरा देखना, एंड तक देखना, ठीक है। देखो क्लास सिक्स का मैथ इस समय चल रहा है। english medium में क्वेश्चन देख करके घबराना नहीं, चूँकि इसका मैं सब कुछ हिंदी में बताता हूँ, ठीक है, एकदम बहुत अच्छे से हिंदी में समझाता हूँ, बस कोशिश करो। आ, पहला क्वेश्चन देखो, मैं आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में बताऊंगा, आप बस समझने की कोशिश करना, कोई दिक्कत नहीं होगी। कह रहा है आंसर द फॉलोइंग, यानी नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ऐसे ही आपके बुक में लिखा होगा, टेंशन नहीं लेना, केवल समझना, concept समझना। Take Sarita's present age to be Y years, मतलब माना सरिता की वर्तमान आयु वाई वर्ष है। मतलब क्या कह रहा है, एक बार फिर से समझ लो। कह रहा नीचे दिए गए सवालों का जवाब दीजिए, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। मान लीजिए कि सरिता की वर्तमान आयु वाई वर्ष है, तो ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि what will be her age five years from now. मतलब वो सरिता जो आज वाई साल की है वो पाँच साल बाद कितना साल की हो जाएगी। अरे यार आप थोड़ा सा दिमाग लगा लो बुद्धू वाला, कि अगर कोई सरिता है, गीता मीता सीता पंकज कोई भी है, अगर आज वो आठ साल का है तो पाँच साल बाद वो पाँच इसमें जोड़ के मतलब तेरह साल का हो जाएगा ना। दिमाग लगा लो, अगर कोई लड़का आज आठ साल का है, पाँच साल बाद वो तेरह साल का हो जाएगा। तो वैसे वो जो लड़की सरिता है जो कि आज वाई वर्ष की है, पाँच साल बाद वाई प्लस पाँच वर्ष की होगी। कितना की होगी, वाई प्लस फाइव वर्ष की होगी। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा वाई प्लस फाइव वर्ष, पहला का हो गया, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है what was her age three years back. Three years back मतलब जो सरिता आज वाई साल की है वो तीन साल पहले कितने साल की थी। अब आप खुद ही अनुमान लगा लो कि अगर आप आज बीस साल के हो तो भाई दो हज़ार सत्रह में कितने साल के थे भाई? तीन साल पहले तीन साल कम थी ना एज, अब तीन साल बढ़ गई, तीन बार बर्थडे मना लिए ना, तो मतलब कितने साल के थे दो हज़ार सत्रह में? सत्रह साल के थे। तो वैसे कहने का मतलब वो लड़की जो आज वाई वर्ष की है, तीन साल बैक, थ्री ईयर बैक, वो वाई माइनस थ्री ईयर की थी। बात समझ गए ना, ये आंसर हो गया। देखो हिंदी इंग्लिश दोनों में समझते जाओ, इसलिए कोई मुसीबत नहीं होनी चाहिए आपको। पूरी भरपूर कोशिश होगी हमारी कि आप हिंदी इंग्लिश दोनों में समझ जाओ, है ना। आगे चलें फिर हम लोग। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा ध्यान देना। कह रहा कि Sarita's grandfather is six time her age, what is the age of her grandfather.
यार इंग्लिश थोड़ा थोड़ा सीखो, मैं आपको हिंदी में बता रहा हूँ फिलहाल। कह रहा कि सरिताज ग्रैंडफादर, मैं आपको इंग्लिश का थोड़ी सी बात बता देता हूँ। जैसे यहाँ लिखा है सरिता, है ना, जैसे लिखा है सरिता, और अगर ऊपर ऐसे कामा लगा के यस लगा दिया, इसका मतलब हो गया सरिता का। बात समझ गए ना, सरिता का। इसको थोड़ा सा और अच्छे समझना। जैसे यहाँ पे लिखा है बुक और हमने इसमें यस जोड़ दिया तो ये हो गया बुक्स, मतलब किताबें। क्या हो गया, किताबें। लेकिन अगर ऐसे बुक लिखा है और इसे ऊपर कामा लगा के, इसे पास्टाफी बोलते हैं शायद इंग्लिश में, यस लगाया, तो इसका मतलब बुक्स का किताबें नहीं होगा, इसका मतलब हुआ किताब का, किताब का, लेकिन इसका मतलब हुआ किताबें। दोनों मतलब समझ गए ना। तो वैसे यहाँ पे लिखा है सरिताज, यफ लगा लेकिन ऊपर कामा लगा के लगा पास्टाफी ना, इसका मतलब सरिता का, यानी कि सरिता के ग्रैंडफादर का या की, समझ लो ऐसे, सरिता के grandfather is six time her age, six time her age मतलब आ उसकी सरिता की आयु का छः गुना। हिंदी में समझ लो, कह रहा कि सरिता के ग्रैंडफादर यानी कि जो दादाजी हैं वो उसकी आयु के छः गुने हैं, तो उनके दादाजी की आयु क्या होगी। भाई सिंपल सी बात है, सरिता की आयु वाई वर्ष है, कह रहा कि सरिता के ग्रैंडफादर की आयु सरिता के आयु की सिक्स टाइम है, मतलब छः गुना है, तो कहने का मतलब छः गुना कर लो ना यार, बस छः वाई कितना होगी, दादाजी की आयु छः वाई वर्ष है। अगर सरिता की आयु हम रख देते हैं सात वर्ष, तो सरिता के जो दादाजी हैं वो बयालीस वर्ष के हो जाएंगे। समझ गए ना, तो concept समझो। अगला क्वेश्चन इसमें पूछ रहा साथियों, देखो टाइम लगेगा यार, बहुत लंबा है, वैसे आप इस तरह से सारे क्वेश्चन खुद से कर लो तो ज़्यादा अच्छा है, मैं सब करवाऊँ क्या, कर लोगे ना इस तरह से। अब मैंने बताऊंगा, चौथा का जवाब देना। कह रहा कि grandmother is two year younger than grandfather, grandmother is two year younger than grandfather. ये हमारे इंडिया की संस्कृति है, ये हमारे भारत की सभ्यता है कि जब शादी होती है लड़के और लड़कियों की, तो लड़की की आयु दो वर्ष या एक वर्ष कम रखी जाती है। आपने देखा होगा, क्योंकि लड़कियों का दिमाग जो है वो ज़्यादा पहले विकसित हो जाता है। ये तो मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ, मजाक है फ़िलहाल, है ना। उतना बुद्धिमान वो पहले हो जाती हैं, जितना बीस साल का लड़का होता है उतनी बुद्धिमान अठारह साल की लड़की हो जाती है। तो एक प्रकार से इसमें क्या कह रहा है, कह रहा कि जो दादाजी हैं उनकी आयु दादी जी से दो वर्ष क्या है, अधिक है। या फिर ऐसा कहें इसको अगर हम अच्छे से समझें, जैसे बोल रहा है यहाँ पे क्वेश्चन में, थोड़ा सा आपको बोर होने लगते हैं तो वो कर देते हैं। कह रहा है कि grandmother is two year younger than, younger मतलब होता है छोटा, मतलब ग्रैंड मदर जो है वो टू ईयर एंगर है किससे, then grandfather, grandfather से टू ईयर क्या है, छोटी हैं, एंगर हैं। What is grandmother age, यार क्या बोल रहा है ये, ये तो यहाँ कुछ समझ में नहीं आया। कह रहा कि ग्रैंड मदर जो है वो दो साल की छोटी हैं ग्रैंड फादर से, तो ग्रैंड मदर की एज क्या है? देखो यहाँ पे तो ग्रैंड फादर का भी एज नहीं दिया है। हाँ वो ऊपर ग्रैंड फादर जी आए थे, ये यहाँ आए थे, यहाँ आए थे ना, यहाँ ग्रैंड फादर आए थे ना, इसी में से आपको लेना है इसको। क्योंकि देखो यहाँ पे कहीं ग्रैंड मदर या ग्रैंड मदर या फादर के बारे में कुछ दिया नहीं है, तो क्या करेंगे हम, ऊपर से इसी में से ले लेंगे। देखो ग्रैंड फादर अभी कितने साल के बने थे, छः वाई ना, कितने साल के थे, छः वाई ईयर के थे। भाई समझो, अभी सरिता की आयु और ग्रैंडफादर की आयु में जब हमने कंपैरिजन किया था तो दादाजी छः वाई वर्ष के हुए थे। तो कह रहा कि ग्रैंड मदर जो हैं दो साल की यंगर हैं, छोटी हैं इनसे, तो कितने साल की होंगी ग्रैंड मदर? तो भाई सिंपल सी बात है यार, छः वाई के दादाजी हैं तो दादी जी उसमें दो साल की छोटी होंगी, बस ये इसका आंसर हो गया six Y minus two, six Y minus two. यही concept था इस चैप्टर में, आपको मैंने समझा दिया। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं इसी concept पर हैं। आप लोग कमेंट करना अगर और भी कोई क्वेश्चन इसमें से करवाना है तो, ठीक है। आप लोग इसमें के सारे क्वेश्चन और कर लेना, इसमें कुछ नहीं बताना है, concept ओनली हम आपको सिखा रहे हैं। वैसे कोई ऐसा छात्र नहीं है जो कक्षा छः की परीक्षा देने वाला है, अगर कोई है तो आप बताना, आपको ये पूरा करवा दिया जाएगा, ठीक है। आप बता देना कि हाँ इसमें का इतना क्वेश्चन करवाया गया, इतना नहीं करवाया गया, तो आपको वो सारे क्वेश्चन इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। बात समझ गए। इसमें देखो आंसर भी है हमारे पास, हमने इसको टाइपिंग भी करवाया है, कुछ रखा भी है, किसी भी तरह से बना हुआ है, तो इसे आप देख सकते हो यहाँ पर। ये सारे आंसर थे जो आपको मैंने दिखाया अभी, ठीक है। हम्म बी। तो आप लोग क्या सोचते हैं, क्या विचार हैं आप लोगों के, आप कमेंट करना। चलिए अगला दिखाते हैं आपको, अभी और भी है इसमें बहुत कुछ। तो साथियों फिलहाल ये चैप्टर ही ख़त्म हो गया, 11 पॉइंट का जो फोर था, तो अब हम 11.5 नेक्स्ट क्लास में बताएंगे, चूँकि इसमें नहीं चल सकता एक्सरसाइज एक में, तो आप लोग उसके लिए इंतजार करना, ठीक है। अगर आप ऐप में देख रहे हो तो जल्दी ही अपडेट किया जाएगा, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो आप PVRstudy app अभी तुरंत डाउनलोड कर लो, इसे फेसबुक पर देख रहे हो जिससे कि आपको सारी क्लासें मिल सकें। और ये व्हाट्सअप नंबर है, किसी प्रकार की इंक्वायरी के लिए आप इस पर व्हाट्सअप करिए। चौबीस घंटा का मिनिमम इंतजार, माफ़ी चाहते हैं मैक्सिमम इंतजार करिएगा। वैसे आपको तीस मिनट से एक घंटे के अंदर रिप्लाई मिल जाएगा जब मैसेज करोगे, ठीक है। लेकिन हाँ भाई, फ़ोन कॉल करके डंडा नहीं करना, वीडियो कॉलिंग या फिर वॉइस कॉल ना करना व्हाट्सएप पर, केवल और केवल मैसेज करना और इंतजार करना। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।